हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, CEO and founder director Metas Overseas Limited. और हमारी company stainless steel modular kitchen के मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और फ्रेंचाइजी बिजनेस के जरिए पूरे भारतवर्ष में अपने पैर पसारती जा रही है। किसी भी कंपनी को स्ट्रांग बनाने के लिए सबसे पहले जो पावरफुल टूल है वो टूल है कंपनी की लीडरशिप स्किल। कहते हैं ना कि जैसा कंपनी का लीडर होगा वैसी ही आपकी टीम होगी और जैसा लीडर परफॉर्म करेगा वैसे ही टीम परफॉर्म करेगी। तो आज हम बात करेंगे फाइव टॉप leadership skills के बारे में, जिससे आप बिल्ड कर सकते हैं अपने बिजनेस को और बना सकते हैं अपनी कंपनी को एक बिलियन डॉलर कंपनी। तो बात करते हैं सबसे पहली स्किल की, कम्युनिकेट विद क्लैरिटी। अभी प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारी कंपनीज के सीईओज या डायरेक्टर्स अपनी कोई बात अपनी टीम को बताना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं और बताना चाहते हैं कि कैसे हम एक्सपेंशन की ओर जाएंगे, पर उनके कम्युनिकेशन स्किल में ना वो क्लैरिटी नहीं होती कि उनकी टीम ये समझ पाए कि हमें करना क्या है, किस डायरेक्शन में जाना है, करना कैसे है, कितनी समय अवधि में करना है और उसके लिए क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी किस व्यक्ति को दी जाएगी। इसका मतलब अगर आप सही तरीके से कम्युनिकेट करें, क्लैरिटी के साथ कम्युनिकेट करें, तो आपकी टीम बहुत बेहतर परफॉर्म कर सकती है, जिसके लिए जरूरी है taking your team into the right direction so that they can produce result. आप अपनी टीम को ना एक राइट डायरेक्शन में लेकर जाएं ताकि वो सही तरीके से रिजल्ट प्रोड्यूस करें। अब राइट डायरेक्शन का मतलब क्या है, कंपनी के गोल क्या है, कंपनी का गोल क्या है, क्या गोल ओरिएंटेड कंपनी है कि हमारी कंपनी का अगले एक साल में क्या लक्ष्य है, अगले पांच साल में हमारा क्या लक्ष्य है, हर महीने हमारे क्या-क्या लक्ष्य हैं, हर हफ्ते हमारे क्या-क्या लक्ष्य हैं, पर डे हमारे क्या-क्या लक्ष्य हैं। अपने गोल्स को डिसाइड करें कि हमारी कंपनी क्या करने वाली है और भविष्य में हम कहां पहुंचने वाले हैं। दूसरी बात, प्लान ओरिएंटेड। फ्रेंड्स, गोल बनाना एक बात है, लेकिन उन गोल्स को अचीव करने के लिए जो प्लानिंग आपने की है वो दूसरी बात है। इसीलिए बेहतर गोल होना चाहिए और गोल को अचीव करने के लिए राइट प्लानिंग होनी चाहिए और प्लानिंग में ना फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए ताकि जरूरत पड़ने पर उस प्लानिंग को आसानी से चेंज किया जा सके। जब हम किसी भी प्लान को एग्जीक्यूट करते हैं ना तो पता लगता है क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं और कहां-कहां पर हमारा प्लान ठीक तरीके से काम नहीं करता। तो प्लान जो होता है फ्लेक्सिबल होना चाहिए ताकि आसानी से उसमें परिवर्तन किया जा सके। पर्पस ओरिएंटेड, कि हमारी कंपनी का पर्पस क्या है। देखिए, हर कंपनी का पर्पस अलग-अलग समय पर अलग हो सकता है। किसी किसी समय पर हमारा पर्पस होता है मोर सेल, मतलब फाइनेंशियल ईयर में हमें ज्यादा सेल करनी है। कभी-कभी पर्पस क्या होता है, development, research and development of new products, कि हम नए-नए प्रोडक्ट क्या-क्या डेवलप करेंगे। कभी-कभी हमारा पर्पस क्या होता है कि अब हमें एक्सपोर्ट शुरू करना है, ये अलग पर्पस है। कभी हमारा पर्पस क्या होता है, हमें हमारा कस्टमर बैंक बढ़ाना है। कभी पर्पस क्या होता है, हमारी कंपनी को एक्सपेंशन की ओर ले जाना है। तो आपको purpose oriented goal, purpose oriented plan design करना है ताकि आप एक रिजल्ट ओरिएंटेड कंपनी बनाकर तैयार कर सकें।
किसी भी लक्ष्य को हासिल करने के लिए लक्ष्य बनाना पहले जरूरी है और लक्ष्य बनाने के बाद उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए क्या-क्या चरण, क्या-क्या कदम, क्या-क्या स्टेप्स आप अपनाएंगे वो बताना जरूरी है। तो ये सारी चीजें अगर आप ठीक तरीके से करते हैं, क्लैरिटी के साथ करते हैं, तो आपकी टीम सही तरीके से काम करेगी और वो समझ पाएगी कि हमें करना क्या है भविष्य में। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, delegation of power and responsibility. अभी क्या है कि कई बार बिजनेस ओनर ना सब चीजों की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने एम्प्लॉइज को दे देता है, पर उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करने के लिए क्या-क्या पावर्स चाहिए उस पावर को सेंट्रलाइज रखता है। तो हमें क्या करना है, अपनी पावर को डेलीगेट करना है अपने एम्प्लॉइज को, ताकि पावर मिलने के बाद वो सही तरीके से डिसीजन ले सके। जैसे हमारी सेल्स टीम के पास ये पावर है, हमने उनको पावर डेलीगेट की हुई है कि जब आप कस्टमर के साथ डीलिंग करेंगे और कस्टमर बार्गेनिंग करता है, कहीं कहीं ना प्राइस में अपने अपने ऑफर देता है, तो किस डाउन लाइन तक आप आ सकते हैं, किस लेवल ऑफ डिस्काउंट तक आप जा सकते हैं, ये राइट आपके हाथ में है। और कोशिश कीजिए कम से कम डिस्काउंट देना पड़े। तो यहाँ पर हमने क्या किया, डेलीगेशन ऑफ पावर कर दी, डील क्लोज करने की पावर उसके हाथ में है। और कई बार कुछ ऐसी कमिटमेंट्स जो हमारी टीम के लोग अपनी तरफ से कर देते हैं उसको फुलफिल हम करते हैं। क्यों? क्योंकि हमने उनको पावर दी हुई है कि आप अपनी डील को करने के लिए अपने कस्टमर से कैसे बातचीत करेंगे और हो सके तो ये एक्स्ट्रा चीजें उनको प्रोवाइड कर देंगे, so that they can generate result with clarity and commitment. कोई भी इंप्लॉय आपके द्वारा निर्धारित लक्ष्यों को तभी हासिल कर पाएगा जब उसके द्वारा किए गए काम के लिए उसके पास क्लियर विजन हो, क्लियर गोल हो, क्लियर प्लान हो, क्लियर रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, तभी वो उस काम को ठीक तरीके से कमिटमेंट के साथ पूरा कर सकता है। तो आप देखिए कि कौन-कौन सी पावर को आपने सेंट्रलाइज किया है, उन पावर्स को डिसेंट्रलाइज करो, सेकंड लीडरशिप जनरेट करो। जब तक आप ग्रो नहीं करेंगे, जब तक आपके पास सेकंड लीडरशिप नहीं होगी। तो ये बहुत जरूरी है पावर्स को डेलीगेट करना। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, टू वे फीडबैक पॉलिसी। अभी क्या होता है कि एम्प्लॉयर के साथ एक सबसे बड़ी कमी क्या है कि वो अपनी कंपनी में अपने एम्प्लॉयज को बातें बता देता है, लेकिन जो फीडबैक है ना, उनके द्वारा किए गए काम का फीडबैक देने के लिए हमेशा तैयार रहता है, पर आपके एम्प्लॉयज से फीडबैक लेने के लिए तैयार नहीं कि उसके प्लान में क्या कमी है, उनके गोल्स में क्या कमी है, उनके काम करने के तरीके में क्या कमी है, उनकी कमिटमेंट्स में क्या कमी है, उनकी प्लानिंग में क्या कमी है। तो आपको क्या करना है, टू वे फीडबैक पॉलिसी बनानी है कि अगर आप कोई बात बोल रहे हैं तो आपको भी फीडबैक सुनने का अधिकार हो, आप भी फीडबैक सुने, उनको अधिकार हो कि वो आपको फीडबैक दे सकें। प्रॉब्लम क्या है, एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर के बीच में, एम्प्लॉयर कभी भी एम्प्लॉय से फीडबैक लेना नहीं चाहता अपने बारे में। तो आप अगर कोई प्लानिंग कर रहे हैं उससे रिलेटेड फीडबैक आपकी टीम आपको दे, ये अधिकार उनके पास होना चाहिए। Giving and receiving right feedback as per the work policy, जो भी वर्क पॉलिसी हमने डिजाइन की है उससे संबंधित फीडबैक देना और लेना दोनों आपको आना चाहिए। मतलब एम्प्लॉयज के लिए भी रिसीव करना और उसको ट्रांसमिट करना, दोनों उनको आना चाहिए। कैसे? राइट मैनर में। अब फीडबैक का मतलब ये नहीं होता कि आप इरिटेटिंग तरीके से, नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, कमेंट के बेसिस पे आप फीडबैक दे रहे हैं या आपके एम्प्लॉयज आपको दे रहे हैं। राइट मैनर होना चाहिए कि सर आपने जो प्लान बनाया है, मेरे हिसाब से इस प्लान में अगर हम ये चीज़ और कर लें, या परचेज में हम ये चीज़ और कर लें, या सेल्स में एक एक्स्ट्रा ऑफर और कर दें तो हम अच्छा रिजल्ट ड्राइव कर सकते हैं, अच्छी सेल कर सकते हैं, या हमारे फ्रेंचाइजी मॉडल में ये चीज़ और एड ऑन कर लें तो हमारे फ्रेंचाइजी ग्रो हो सकते हैं। तो कहने का मतलब राइट मैनर में होना चाहिए और राइट डायरेक्शन में, कंपनी की ग्रोथ की डायरेक्शन में आप कोई भी फीडबैक अपने एम्प्लॉयज़ को दें तो ठीक वैसे ही फीडबैक उनसे लेने के लिए भी तैयार लें, उनके कही गई बात को सुनने और समझने के लिए तैयार रहें। दूसरा, आपका जो काम है ना फीडबैक का, वो स्पेसिफाई होना चाहिए कि मतलब आप किस पॉइंट ऑफ डिस्कशन पर अपना फीडबैक देना चाहते हैं, उनको भी पता होना चाहिए और आपको भी पता होना चाहिए। और जो भी फीडबैक वो दें, खाली कमेंट बेस पर ना हो कि नेगेटिव कमेंट बेस पर दे दिया, सॉल्यूशन ओरिएंटेड होना चाहिए कि सर मेरा फीडबैक है कि हमें मार्केटिंग में ये चीज़ और लगानी चाहिए ताकि लीड जनरेट ज़्यादा हो, हमारे हमारे प्रोडक्शन में ये कॉस्ट और एड ऑन करनी चाहिए ताकि हमारी क्वालिटी और इंप्रूव हो, है ना। तो सॉल्यूशन फोकस होनी चाहिए ताकि एक्शनेबल रिजल्ट ड्राइव करने के लिए एक्शनेबल पॉइंट पर काम किया जा सके। जो भी फीडबैक मिला उस पर हम काम कर सकें, वो तभी होगा जब वो राइट मैनर में होगा। इसीलिए टू वे फीडबैक बहुत जरूरी है। उसके बाद एक और बात क्या, पीपल अकाउंटेबिलिटी। जब बहुत सारे लोग मिलकर एक काम करते हैं ना, तो वहां पर क्या होती है, एक एक व्यक्ति की इनर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, ऐसा माना जाता है। कहते हैं ये पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ग्रुप में है। जैसे आप देखें रस्साकस्सी जो गेम खेलते हैं ना, उस रस्साकस्सी गेम में क्या होता है, एक पूरी की पूरी टीम को मिलकर ताकत लगानी होती है। अगर एक व्यक्ति कम ताकत भी लगाएगा ना, तब भी टीम को पता नहीं चलेगा। पर एक व्यक्ति अगर टीम में कम ताकत लगाएगा तो उसको यह भी नहीं पता कि दूसरा कम ताकत कौन लगा रहा है, जिसकी वजह से अगर सभी कम ताकत लगाएंगे तो कहीं ना कहीं टीम हार जाएगी। इसीलिए पीपल अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए ताकि हर एक व्यक्ति के द्वारा ड्राइव्ड रिजल्ट को आप आसानी से चेक करें। उसके लिए क्या करना है, क्रिएटिंग इनर रिस्पॉन्सिबिलिटी। हर व्यक्ति की इंटरनल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है अपने काम को ठीक तरीके से करने की। जब वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेगा तभी उसके बाद ग्रुप रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेगा। क्रिकेट मैच में ऐसा देखा जाता है, कहते हैं ना कि अगर एक टीम में एक प्लेयर भी कम परफॉर्म करेगा तो ये माना जाएगा कि टीम कम परफॉर्म कर रही है। लेकिन अगर हर व्यक्ति सही तरीके से परफॉर्म करेगा तो कंपनी की टीम की जीत की गारंटी पक्की है, है ना। और उनमें सबसे बेहतर जो परफॉर्म करेगा उसको मैन ऑफ द मैच मिलेगा। तो यहां पर अगर कोई व्यक्ति एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस कर रहा है तो उसको मैन ऑफ द मैच मिलना चाहिए, उसका रिकॉग्निशन होना चाहिए। अकाउंटेबिलिटी क्रिएट करना। और उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है इन सभी पॉइंट्स को कंसिस्टेंसी के साथ अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करना। देखिए कोई भी प्लान एक बार में बनाने पर परफेक्शन पर नहीं पहुंचता, तो हमें करना क्या है, अपने प्लान को बनाने के बाद उस पर रिव्यू करना है और जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है उसको दूर करना है। ध्यान रखिएगा, कम्युनिकेट विद क्लैरिटी अगर आप करते हैं तो आपकी बातचीत बिल्कुल ठीक तरीके से होती है, आपके विजन को, आपके लक्ष्य को आपकी कंपनी के एम्प्लॉयज और आप भी अच्छे तरीके से जानते हैं।
Take your team in the right direction, सही दिशा में अपनी टीम को लेकर जाएं, सारी पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटीज को डेलीगेट करें, टू वे फीडबैक पॉलिसी पर काम करें, लोग आपके बारे में भी आपको बता सकें और आप भी लोगों को उनके बारे में बता सकें विद द राइट मैनर। और उसके बाद पीपल अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, कौन व्यक्ति क्या काम कर रहा है उसकी इंडिविजुअल कैलकुलेशन और ग्रुप बेस्ड कैलकुलेशन। अगर ये स्किल्स आप अपने अंदर डेवलप कर लेते हैं ना, तो आप एक राइट लीडर के रूप में परफॉर्म करेंगे। और कहते हैं ना कि जितना बेहतर लीडर होगा उतनी ही बेहतर टीम परफॉर्म करेगी, और जितना बेहतर टीम परफॉर्म करेगी उतनी ग्रोथ पॉसिबिलिटीज ज्यादा होंगी। इसके अलावा बिजनेस से रिलेटेड आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ताकि हम आने वाले वीडियोस में आपके द्वारा पूछे गए प्रश्नों का जवाब दे सकें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।